आज की वीडियो में हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश की राजनीती के उन गहराईयों के बारे में जो हाल ही में सुर्खियों में चर्चा में हैं। तो चलिए, शुरू करते हैं। हिमाचल प्रदेश में जारी राजनीती घमासान के बीच कैबिनेट मंत्री विक्रमा दित्य सिंह ने फिर बड़े संकेत दे दिये हैं। उन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट से PWD मिनिस्टर और विधायक को हटा दिया है। हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस के लिए संकट अभी खत्म नहीं होता नजर आ रहा है। हिमाचल के मुख्यमंत्री सुक्विंदर सिंह सुक्खू और परियव एक्षक का कहना है कि सभी विधायकों की नाराजगी दूर हो गई है और सरकार में सब कुछ ठीक है। इसी बीच पूर्व सीम वीरभद्र सिंह के बेटे और कॉंग्रेस विधायक विक्रमा दित्य सिंह ने फिर बड़े संकेत दे दिये हैं। इससे माना जा रहा है कि हिमाचल कॉंग्रेस में खेल खत्म नहीं हुआ है। विक्रमा दित्य सिंह ने सोशल मीडिया पर अपना प्रोफाइल का स्टेटस बदल दिया है। राज्यसभा चुनाव के बाद से ही हिमाचल कॉंग्रेस में सियासी घमासान मचा हुआ है। आपको ये वीडियो कैसा लगा? हमें अपने विचारों को कमेंट्स में बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद! अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और हमारे नए वीडियो के लिए बेल आइकन को दबाना न भूले धन्यवाद